हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको आज की लेटेस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम और जॉब अपडेट बताऊंगा। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, नए लोग सब्सक्राइब करना ना भूले। तो अड़सठवीं बीपीएससी का है जो कि क्या अपडेट है, एक सौ बावन परीक्षार्थियों ने किया था आपत्ति। अड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा का अड़सठवीं प्रश्नों पर पर आयोग की 10 सदस्यीय विशेष समिति ने विचार करने एक भी को सही नहीं माना। बीपीएससी ने 4 मार्च को अपनी वेबसाइट पर अपलोड अपने दूसरे प्रोविजनल आंसर की में उन आंसरों को ही दोहराया है जो पहले प्रोविजनल आंसर की में दिए हैं। हालांकि इसमें आपत्ति दर्ज सभी अड़सठ प्रश्नों के सामने आयोग ने आपत्ति से सहमत नहीं होने की वजह भी बताई है। इस संदर्भ में विशेषज्ञ समिति द्वारा विचार के बाद तथ्यात्मक आधार और तर्क भी दिए गए हैं। दूसरी ओर प्रोविजनल आंसर की में 150 प्रश्नों में जिन बिरासी प्रश्नों पर कोई आपत्ति दर्ज नहीं कराई गई है, उनके सामने आयोग ने यह स्पष्ट उल्लेख किया कि उनके उत्तर को अंतिम रूप से आदर्श उत्तर घोषित किया है। चौंतीस परीक्षार्थियों ने फिर दर्ज कराई आपत्ति। पहली बार आपत्ति दर्ज करने वाले एक सौ बावन परीक्षार्थियों में चौंतीस अपनी आपत्ति पर आयोग के द्वारा विचार करने के बाद उसे तर्कसम्मत नहीं थे। लिहाजा चार मार्च को जारी दूसरी प्रोविजनल आंसर की में उन्होंने फिर से आपत्ति दर्ज। अब इन आपत्तियों प्रस्तुत तथ्यों पर नए सिरे से विचार के बाद आयोग की दस सदस्यीय विशेष समिति इस संबंध में अंतिम निर्णय लेगी। इसके बाद अंतिम रूप से आयोग द्वारा अड़सठवीं पीटी आंसर की निर्धारित होगी। उसके आधार पर ओएमआर शीट की मूल्यांकन चौदह मार्च तक है जो कि फाइनल आंसर की बना ली जाएगी और उसके बाद दो तीन दिनों के बाद ओएमआर का मूल्यांकन आरंभ हो जाएगा। अगले दस दिनों में इसे पूरा कर सत्ताईस मार्च को अड़सठवीं बीपीएससी पीटी का रिजल्ट जारी कर दिया। जो एक अखबार में था कि आपको बीस मार्च के पहले, वो संभव नहीं, क्योंकि आपको चौदह तक तो आपको आंसर ही फाइनल करना है। उसके बाद जो है आपको कॉपी जांच होगी और सत्ताईस मार्च को जो कि अड़सठवीं बीपीएससी प्री का जो कि रिजल्ट जारी हो सकता है। अब आते हैं दूसरी खबरों पर। और अब क्या है, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए PHD जरूरी नहीं, नेट पास होना ही काफ़ी है। तो कॉलेजों या यूनिवर्सिटियों में असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए अब PHD जरूरी नहीं है। यूजीसी के अध्यक्ष प्रोफेसर एम जगदीश कुमार ने बताया कि नए नियमों के तहत किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए PHD अनिवार्य नहीं होगी। इसके लिए अब सिर्फ यूजीसी की राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा क्वालिफाई करना पर्याप्त माना जाएगा। इससे पहले जो कि यूनिवर्सिटियों में पढ़ाने के लिए PHD की डिग्री है जो कि अनिवार्य थी, लेकिन अब नए नियम से छात्रों को राहत मिलेगी।
एक राष्ट्र एक डेटा पोर्टल विकसित किया जाए जिसमें यूजीसी के सभी दिशा निर्देश और अन्य जानकारी अगले शैक्षणिक वर्ष से शिक्षा की पारंपरिक पद्धति के साथ राष्ट्रीय डिजिटल विश्वविद्यालय माध्यम से गुणवत्तापूर्ण शिक्षा जो कि छात्रों तक पहुंचाया जाएगा। और प्रोबेशन के दौरान अस्थायी संकाय सदस्य करवा सकते हैं। पीसी जो PHD है, यूजीसी के अध्यक्ष जो जगदीश कुमार हैं, उन्होंने कहा कि गाइड PHD गाइड के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। नियमित फैकल्टी अपने प्रोबेशन अवधि में भी PHD करवा सकेंगे। उनके प्रोबेशन के दौरान PHD स्कॉलर्स अलाउड किया जा सकता है। ये यूजीसी की 20 जनवरी को बैठक में फैसला लिया गया था। ऑनलाइन या डिस्टेंस लर्निंग से PHD करने पर रोक लगाया गया है। तो यूजीसी की ओर से PHD कोर्स को लेकर नए नियम लागू किए गए। नए नियम के तहत अधिकतम छः साल का समय दिया गया है। उम्मीदवारों को री रजिस्ट्रेशन के जरिए ज़्यादा से ज़्यादा समय दिया जाएगा। तो क्या है मामला, इसको देखते हैं। तो यूजीसी ने असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती करने वार्ता खत्म कर दी थी PHD की, लेकिन विरोध के बावजूद है 2021 से PHD की अनिवार्यता लागू किया था जुलाई 2021 से। और इसके अनुसार इच्छुक उम्मीदवारों को असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के लिए संबंधित विषय मास्टर डिग्री धारक होना जरूरी है और नेट क्वालिफाई होने की जरूरत है। क्वालिफाई करना अभी भी अनिवार्य योग्यता है, जिसके बगैर उम्मीदवार आवेदन करने के लिए भी पात्र नहीं होंगे। यूजीसी का निर्णय केवल मौजूदा कोरोना की स्थिति को देखते हुए कहा था। PHD की अनिवार्यता पर रोक केवल 1 जुलाई 2023 तक रखने की बात कही गई थी। इस दौरान निकलने वाली भर्तियों में PHD बगैर धारक भी कहा गया, लेकिन अब PHD अनिवार्यता हटा दिया गया है। मतलब ये कोरोना के लिए ही किया गया था, लेकिन अब जो है आपको यह हटा दिया गया है पूरी तरह से। उसके बाद आते हैं दूसरी खबरों पर। नेट कनेक्शन चला गया है। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको चल जाए।
ये नेट कनेक्शन आ गया। तो ये एसएससी में जो कि आपको तिरपन सौ उनहत्तर पदों की रिक्तियाँ है जो कि आई है। तो कर्मचारी चयन आयोग ने पोस्ट है जो कि 2023 के लिए तिरपन सौ उनहत्तर पद है जो कि योग्य माने गए हैं। और इसमें बारहवीं, दसवीं, बारहवीं संस्थान के विषय के साथ संबंधित जो विषय है उसमें स्नातक जरूरी है। और चयनित उम्मीदवारों को लेवल वन से सेवन के अनुरूप प्रतिमाह वेतन जो कि दिया जाएगा। आवेदन शुल्क सौ रुपया है। आयु सीमा अठारह से तीस वर्ष है। पदों का विवरण क्या है? एससी के लिए छः सौ सतासी है, एसटी के लिए तीन सौ तैंतालीस, ओबीसी के लिए तेरह सौ बत्तीस, यू आर के है पच्चीस सौ चालीस, ई डब्ल्यू एस के चार सौ सड़सठ, कुल तिरपन सौ उनहत्तर है जो कि है। ये ऑफिशियल वेबसाइट है S S C dot nic in पर है जो कि भर सकते हैं। उसी तरह जो कि झारखंड में जो कि शारीरिक जांच सफल अभ्यर्थी हिंदी लेखन क्षमता में शामिल होना अनिवार्य होगा और ये सातवीं तथा गृह रक्षकों की दसवीं कक्षा स्तर के लिए होगा। और सातवीं मैट्रिकुलेशन झारखंड में चौदह सौ अठहत्तर पद के लिए है ये। और सामान्य वर्ग आयु उन्नीस से चालीस वर्ष इसमें है। पंद्रह सौ हज़ार से पच्चीस हज़ार वेतन रहेगा। ये झारखंड डॉट गॉव इन पर जाके भर सकते हैं। और ये झारखंड से खबर है, क्या है? नियुक्ति नियमावली को पेंच मैट्रिक में जो विषय पढ़ाना जरूरी है नहीं है, नियुक्ति परीक्षाओं में उसे कर दिया जाता है अनिवार्य। तो राज्य गठन के बाद से ही झारखंड है जो कि अधिकतर नियुक्ति अटका हुआ है। आठ से दस वर्षों तक चली एक नियुक्ति प्रक्रिया। राज्य में लगभग हर तीन नियुक्ति के बाद नियमावली है जो कि बदल जाती है। नियमावली बनने के बाद साथ ही अभ्यर्थियों की नियुक्ति तक मुकदमा चला जाता है। इसका एक प्रमुख नियमावली में प्रावधान और यह दर्शाते हैं जो भी है नियमावली बनाते वक्त है जो कि ये नियम है जो कि क्लियर नहीं, क्योंकि स्कूली स्तर पर क्या होता है झारखंड में वो विषय रहते नहीं हैं, वहाँ पर क्या कर दिया जाता है परीक्षा में सीधे अनिवार्य कर दिया जाता है और मामला न्यायालय तक पहुँच जाता है। अधिकतर नियमावली को जो कि तैयार तो हो जाता है लेकिन मैट्रिक में अनिवार्य अंग्रेजी अनिवार्य नहीं है, पर टेट में है जो कि अनिवार्य किया गया है। राज्य में पिछले बारह वर्ष में शिक्षक पात्रता पर तीन नियमावली, हालांकि एक भी परीक्षा अभी तक नहीं हुई है। हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति में गए छः मामले, इतिहास व नागरिक विषय का पेच है, प्राथमिक शिक्षकों के लिए पेच है और आठ साल से चल रही है नियुक्ति प्रक्रिया, उससे आज है जो कि नियोजन नीति पर चर्चा है। और साठ चालीस मैंने कल भी बताया था कि ना ही चल तो मतलब ये सिक्सटी फोर्टी नहीं चलेगा, क्योंकि चालीस प्रतिशत है जो कि ओपन है जो कि ये लोग नहीं चाह रहे हैं। उसके बाद आते हैं दूसरी खबरों पर। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग एनएमसी ने स्नातक चिकित्सा शिक्षा नियमों में बदलाव कर मसौदा तैयार किया गया है और एमबीबीएस प्रवेश करने होने वाली काउंसलिंग में छात्रों को पसंदीदा कॉलेज चुनने की अनुमति सिर्फ पहले राउंड में ही होगी, दूसरे राउंड में नहीं होगी। समान अंक पर फॉर्मूला जो विषय पहले बायोलॉजी रहेगा, उसके बाद अन्य विषयों का रहेगा। और मसौदे पर विभिन्न पक्षों के राय पिछले ऑनलाइन काउंसलिंग के बाद एमबीबीएस में बयालीस सौ निन्यानवे, बीडीएस की बारह सौ अस्सी और बीएससी नर्सिंग तीन सौ बावन सीटें खाली रह गई थी। तो इसीलिए है जो कि ये जो पसंदीदा खोलने चुनने की अनुमति जो है सिर्फ फर्स्ट राउंड तक ही होगी। तो इसी अपडेट के साथ धन्यवाद।